41A का notice आने के बाद में कई बार ऐसा देखा गया है कि मामला होता कुछ नहीं बढ़ मामले को आप इतना बड़ा बना लेते हो कि सुप्रीम कोर्ड तक जाते हो bail dismiss होती है बाद में सुरेंडर करते हो, jail जाते हो, jail काट के आते हो और जबकि मामला इतना बड़ा था नहीं आप फुंसी का नासूर बना लेते हो बट अगर आपने अंटिसेबेटरी बेल लगा दी और गलती से अगर बेल डिसमिस हो गई तो आपको सुप्रीम कोर्ट तक का सफर तै करना पड़ सकता है दोसु जब भी किसी घर पे अगर 41-A का नोटिस आता है जरूरी नहीं कि नोटिस आपके घर बाई पोस्ट ही आएगा आपको व्टसेप आ सकता है, आपको मेल आ सकता है और हो सकता है कॉल भी आपको आए फिर भी आपके पास व्टसेप भीश दिया जाए इन सभी माईनों में 41A का जो नोटिस होता है उसके कम्प्लाइंस मान लिये जाते हैं मतलब कि आपको 41A का नोटिस मिल चुगा है 41A का नोटिस आने के बाद में कई बार ऐसा देखा गया है कि मामला होता कुछ नहीं बट मामले को आप इतना बड़ा बना लेते हो कि सुप्रीम कोड तक जाते हो बेल डिसमिस होती है बाद में सरंडर करते हो जेल जाते हो जेल काट के आते हो और जबकि मामला इतना बड़ा था नहीं आप फुनसी का नासूर बना लेते हों तो क्या-क्या साफधानिया आप बरते हैं ऐसी कौनजी पांच बाते हैं अगर आप उन बातों को फॉलो करेंगे तो आप अपने केस से निकल भी सकते हैं कैस को सौट आउट भी कर सकते हैं और ये भी हो सकता है कि आपका मामल पूरी तरह से खतम ही हो जाए तो जादा कुछ जानने के लिए कि 41 एकार नोटिस अगर आए आप उससे कैसे हैंडल करेंगे दोस्तों बने रही हैं हमारी इस वीडियो के साथ दोस्तों आप कोई भी नए वकील साहब है कोई भी लॉज स्टूडेंट है या फिर अभी आपने अपनी वकालत शुरू की है अभी आपने अपनी लॉज की प्रैक्टिस शुरू की है तो ऐसे में आपके सामने भी एक चुनोती आती है जिसमें एंटिसिपेटरी वियल करा ना होता है या फिर 41 एका नोटिस आपके क्लाइंट के पास आजाता है तो जो वीडियो है आज का ये बहुत मैत्पूर्ण आपके लिए होने वाला है वीडियो को पुरा देखें अच्छा लगे तो शेर करें और लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना आप दोस्तों 41 एका नोटिस आता कब है पहला आप ये समझें 41 एका नोटिस आपका आएगा जब भी आप किसी भी मामले में आपका नाम आया है आपकी involvement आई है अब वो involvement हो सकता है कि आपके account में कोई पैसे आए हो हो सकता है आपके account से कोई पैसे गए हो या ये भी हो सकता है कि सी भी मामले में थोड़ी सी पूछताज पुलिस को करनी हो या फिस साइबर सेल से भी 41 एका नोटिस आ सकता है तो ऐसा कोई भी नोटिस कभी भी आपके पास अगर आता है तो आप इन स्टेप को फॉलो आप जनू करें सबसे पहली बात कि 41 एका नोटिस आपको मिला तो आप बहुत जादा आप घबरा जाते हैं घबराने के बाद में बहुत सारे गलत स्टेप तक आप फॉलो कर लेते हैं वो सब आपको करना नहीं है नमबर बंद नहीं करना है इस नमबर अमबर बंद के घर छोड़ कर आपको यह चल देते हो यह सब गलतियां आपको नहीं करनी है गबराना नहीं है, गबराएंगे नहीं तो कोई न कोई solution जरूर निकल जाएगा, solution भी निकलेगा और सब तरह से आप केसे बाहर निकल भी जाओगे, सबसे पहली बात गबराना नहीं है, दूसरी बात आप जब भी कभी 41 एकर नोटिस आपके घर पे आए, तो आप या तो खुद पुलिस स्टेशन चले जाएं आपको जरूरी नहीं कि पुलिस वाला अरेस्ट कर ही लेगा, या तो आप किसी भी जानकर सगे संबंधी को आप पुलिस स्टेशन भेजें, ये भी नहीं कर सकते लेने की वज़ा से ही आपको जेल तक जाना पड़ सकता है, पहले केस को समझें, केस को जाने कि क्यूं आपके पास 41 एका नोटिस आया है, ताकि पूरी कहानी आपको पता हो, क्यूं आपके पास वो नोटिस सर्फ किया है, दोस्तों तीसरी बात कोई इतना आसान नहीं है, इतना कोई खेल नहीं है, एंटिसिपेटरी बेल लेना क्यूंकि अभी तो क्या है, सिर्फ आपके पास 41 एका नोटिस आया है, पूस्ताच आप करेंगे हो सकता है, पूस्ताच में कोई चीज सामने ना आए, और इजीली आप उस केस से बहार निकल जाए, पट अगर आपने अंटिसिपेटरी बेल लगा दी और गलती से अगर बेल डिस्मिस हो गई तो आपको सुप्रीम कोट तक का सफर तै करना पड़ सकता है, मतलब आप फिर जाओगे हाई कोट, फिर आप जाओगे सुप्रीम कोट अगर हाई कोट से बेल आपकी नहीं होती है क्योंकि एंटिसिपेटरी बेल आप शुरू करते हैं सेशन्स कोट से उसमें मजिस्टेट साब का जो कोट होता है उससे कोई मतलब नहीं होता एंटिसिपेटरी बेल में सेशन कोट जाओगे हाई कोट जाओगे Supreme Court भी आपको जाना पड़ सकता है और उसके बाद भी ऐसी कोई confirmation नहीं कोई guarantee नहीं कि आपकी bail हो ही जाएगी तो पहले आप कोशिश करें जो दो बाते मैंने आपको बताई आप उन्हें follow करें अगर फिर भी नहीं बात बनती तो ही आप anticipatory bail लगाएं तो सबसे पहले नंबर बंद कर लेता है फोन बंद कर लेता है घर से फरार हो जाता है तो उस्तों मान लीजी आप bail लगा रहे हो बail अगर आप लगा रहे हो बail तो खेर आपको लगाने ही पड़ेगी अगर 41 A के notice में आप जाकर पुलिस के साथ कोपरेशन नहीं करते हो साथ में जो उनकी investigation है उसमें सहयोग नहीं करते हो तो पर ऐसे में पुलिस आपके अगेस्ट 82 की प्रोसेडिंग सुग कर सकती है जो एपसकॉंड की प्रोसेस होता है जो की भगोडे के लिए प्रोसेस चलाया जाता है 82, 83 का उस पर detail वीडियो मैंने बनाया है उस वीडियो का आप देख लेना तो आप समझ जाओगे हाला कि हमारे home page पर ही वो वीडियो डला हुआ है तो दोस्तों ये गलती बिल्कुल आप ना करें फरार बिल्कुल ना हूँ आप उस case से भागे नहीं case का solution निकाले case के देखें किस तरह solution निकाला जा सकता है आप अगर फरार हो जाएंगे तो case आपका और ज़्यादा बिगड़ जाएगा और last में आप जेल जाओगे और फिर जब जब आपकी बेल लगाई जाएगी इन दिन किसी भी इनसान से है तो आप उसे compound करें क्योंकि जो cheating का मामला है 420 का मामला बनता है तो compoundable है तो उसमें बैट कर हो सकता है आपकी किसी भी तरह से सहमती से राजी नामा हो जाए राजी नामा अगर होता है तो आप कर ले उससे आपका केस खतम हो सकता है केस खतम भी हो जाएगा इसलिए आप निकल भी जाएगे और अगर जूटा केस आपके उपर हुआ है तो राजी नामा करने की कोई ज़रूरत नहीं केस को आप fight कीजिए उस केस से आप निकल जाएगे बरी भी हो जाएगे फरजी है जूटा है तो ऐसे में आपको question लगानी चाहिए मतलब की आपको high court या supreme court जाना चाहिए question के लिए question के लिए आप जब जाते हैं तो इसमें आप F.I.R. को question करवाते हैं मतलब की F.I.R. नहीं बनती F.I.R. मेरे उपर नहीं होनी चाहिए और जो F.I.R. हुई है वो fake है फरजी F.I.R. है तो ऐसे में आप question ज़रूर लगाएं अगर आप मान लीजिए बेल लगाने नहीं भी जाते हैं आपने एंटिसिपेटरी बेल नहीं भी लगाई है तो सीधा आप question के लिए भी जा सकते हैं ये भी आपके पास एक प्रावधान है पर 41 A का notice आए तो डरे नहीं गबराएं नहीं फरार ना हूँ आप phone बंद ना करें चीजों का डटके सामना करें कोई भी किसी तरह की support, help आप चाते हैं हमसे आप contact कर सकते हैं या फिर comment box में जाकर आप comment करें और अच्छा लगा हूँ आज का वीडियो हमसे चैनल को भी सबस्काइब करें साथ में लगा बेल आकर ज़रूर दबा दो ताकि इसी तरह की legal awareness की वीडियो दोस्तों आप तक पहुच सके सबसे बहुत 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 शुक्रे दोज़ने वाद हमारे इस वीडियो के साथ बने ने के लिए